यूपी में उपचुनाव है, ऐसे में आरोप प्रत्यारोप के दौर के बीच में ऑफर भी आपको आया है, सौ सीटें लेके जाइए और सीएम बनिए।
देखिए, समाजवादी पार्टी के लोग मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं। UTTAR PRADESH में आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार पूरे कानून का राज स्थापित करते हुए डेवलपमेंट के मोर्चे पर कानून के राज के मामले में नंबर एक पर पूरे देश में चल रही है। इसकी चर्चा पूरे देश और दुनिया में है। और अखिलेश जी मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं। हम लोग पूरी मजबूती के साथ काम कर रहे हैं। उनके पास कोई मुद्दा ही नहीं बचा है। उनके पास मुद्दा अगर होता हमारी सरकार के खिलाफ तो वो कहते। वो व्यक्तिगत रूप से केवल लोगों को गुमराह करने के लिए इस प्रकार की बयानबाजी कर रहे हैं। ये दुखद है। राजनीति में शुचिता का ध्यान रखना चाहिए और एक दूसरे पर कीचड़ उछालने के बजाय सरकार यदि मेरे कुछ गलत काम करे उसके बारे में कहें। एक भी आरोप पिछले पांच साल सात महीना गुजर गया है, एक भी आरोप हमारी सरकार पर भ्रष्टाचार, कदाचार का, अनैतिकता का नहीं लगा है। हमारी सरकार शुचिता के साथ UTTAR PRADESH की 25 करोड़ जनता के हित में काम कर रही है और समाजवादी पार्टी के लोग बुरी तरह से डिरेल्ड हो चुके हैं। सत्ता जाने से बौखलाए हैं, खिसियाए हैं, जमीन उनकी खिसक चुकी है। 2024 के लोकसभा चुनाव में, अभी तो ये ट्रेलर है उपचुनाव, 2024 के लोकसभा चुनाव में 80 के 80 सीटों पर जीत दर्ज करेंगे। आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के कुशल मार्गदर्शन में, उनके नेतृत्व में देश में दोबारा सरकार बनेगी।
लगातार चुनाव आयोग में वो शिकायत कर रहे हैं कि और सरकार के अधिकारियों पर कहीं ना कहीं आरोप लगा रहे हैं कि जाति सरकार करा रही
दरअसल मैनपुरी और रामपुर में आप अच्छी तरह जानते हैं कि पिछले जितने चुनाव हुए वो गुंडई के बदौलत, अराजकता के बदौलत लोगों की मनोभावनाओं को दबाया गया, कुचला गया। पहली बार स्वतंत्र रूप से लोग घरों से निकल करके एक साथ भारतीय जनता पार्टी के कमल को खिलाने में लगे हैं। यही उनकी मानसिकता जो है वो बिगड़ी हुई है और इसको देख करके वो बौखलाए हुए हैं।
है। उपचुनाव तीनों जगह पे है, बीजेपी किस कंडीशन पे अपने आप को देख?
भारतीय जनता पार्टी तीनों उपचुनाव प्रचंड बहुमत से जीतेगी और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में लहर चल रही है। आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की गरीब कल्याण योजनाएं जन जन तक पहुंची हैं। लोगों का मानना है कि बीजेपी ही उनके जीवन में विकास ला सकती है, जीवन स्तर को आगे बढ़ा सकती है और देश और दुनिया में भारतीय जनता पार्टी की वजह से UTTAR PRADESH का नाम हो रहा है।
अंतिम सवाल कि मेडिकल कॉलेज में हजारों भर्तियां निकल रही हैं।
देखिए, हमारी लगातार बेरोजगारों को रोजगार देने के लिए काम कर रही है और इसके साथ ही साथ उच्च कोटि की चिकित्सा व्यवस्था अस्पतालों में, मेडिकल कॉलेज में उपलब्ध हो, इसके लिए सरकार सभी पदों को बढ़ा रही है और लगभग दुगने पद हमने सृजित किए हैं।
हमसे बात करें तो डिप्टी सीएम Brajesh Pathak जी के साफ तौर पर कहना है कि बीजेपी तीनों सीटें जीत रही है और समाजवादी पार्टी के पास कोई रास्ता नहीं है, कोई मुद्दा नहीं है, यही वजह से अनर्गल बयानबाजी हो रही है।